Hello and welcome to AD Education YouTube channel, जहां आपको मिलते हैं क्वालिटी एजुकेशनल और टेक वीडियोस। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाइए सब्सक्राइब के बटन को और साथ ही दबाइए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो की जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित दीक्षित। nios dled प्रोग्राम के बारे में सभी शिक्षक जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं बता देता हूं शॉर्ट में कि भारत सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि मार्च 2019 तक जितने भी अप्रशिक्षित अनट्रेंड टीचर्स हैं कक्षा एक से आठ तक के, उनको ट्रेंड होना अनिवार्य है। इसके लिए यानी कि कोई प्रोफेशनल डिग्री उनके पास होना अनिवार्य है शिक्षा के क्षेत्र की। तो इसके लिए उन्होंने nios से डीएलएड करने का प्रावधान किया है। nios से डीएलएड आप कर सकते हैं, जिसके रजिस्ट्रेशन किए गए हैं, जो कि अब बंद हो चुके हैं। nios dled यहाँ से करने कर सकते हैं आप मात्र बारह हज़ार रुपये में, जिनके रजिस्ट्रेशन बंद कर दिए गए हैं। अब कंप्लीट हो चुकी है प्रोसेस। अब जिन लोगों ने पहले से बीएड कर रखा है, जिनकी बीएड डिग्री जिनके पास है, क्या उनको ये डीएड कोर्स करना होगा, ऐसा सब जानना चाह रहे थे। तो ऐसा नहीं था। इसके बारे में बताया गया था कि जिन लोगों को ने बीएड है या बीएड किए हुए हैं, बीएड की डिग्री है, उनको करना होगा सिक्स मंथ का यानी छः महीने का ब्रिज कोर्स, जो कि जिसको नाम दिया गया है nios के द्वारा pdpet। तो ये बताया गया था। इसके संबंध में nios ने जानकारी जा, जारी कर दी है और इसकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। तो जो भी शिक्षक हैं जिन्होंने बीएड किया हुआ है, और एक मुख्य बात, जो केवल एक से पाँच तक की कक्षाओं को पढ़ाते हैं, इसको मैं दोबारा दोहराता हूँ, एक से पाँच तक की कक्षाओं को पढ़ाने वाले शिक्षकों को ही, जो कि बीएड किए हुए हैं, उनको ही केवल इस सिक्स मंथ के ब्रिज कोर्स में pdpet कोर्स में रजिस्टर करना है और किसी बीएड धारी शिक्षक को नहीं जो कि सर्विस में अभी हों, केवल एक से पाँच तक के। तो इसकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आज हम जानेंगे, आप अच्छे से देख लें और आखिर तक इस वीडियो को और समझ लें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल में जाके टाइप करना होगा, जो मैं अभी टाइप करूंगा, इसमें आपको डालूंगा D L E Ed B R dot N I O S dot A C dot in. ये देखिए ऊपर की तरफ आपको दिखाई दे रहा होगा D L E Ed B R dot N I O S dot A C dot in. इस लिंक को आप गूगल में सर्च कर लें, डायरेक्टली आप, आप पहुंच जाएंगे nios की जो वेबसाइट है उसके पेज पर, जहां पर जो कि स्पेशली है जो pdpet कोर्स है, यानी छः महीने का जो कोर्स है उसके पेज पर। ये देखिए यहाँ हम पहुँच गए हैं। यहाँ फ्रंट में आपको दिखाई दे रहा है डिटेल, छः महीने का ब्रिज कोर्स जो कि है कक्षा एक तक से पाँच तक के प्राथमिक कक्षा के शिक्षकों के लिए जिन्होंने बीएड किया है, जो अभी सेवा में हैं, जो कि पढ़ा रहे हैं अभी। तो ये बात आप क्लियर रखें दिमाग में, कोई कंफ्यूजन ना रखें। केवल एक से पाँच तक के शिक्षकों को ही रजिस्ट्रेशन करना है जिन्होंने बीएड किया है और जो सर्विस में है।
तो अब इसके लिए आपको जाना होगा नीचे, ऑप्शन मिले दिए गए हैं चार। पहले नंबर पर है रजिस्ट्रेशन के लिए ऑप्शन बीएड शिक्षकों के लिए, उसके बाद प्रिंसिपल वेरिफिकेशन और आगे की प्रोसेस है। तो अभी फ़िलहाल हम रजिस्ट्रेशन को करने की प्रक्रिया जान रहे हैं। तो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया के लिए आपको जाना होगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, पहले नंबर के ऑप्शन पर। तो आप इस पर क्लिक कर दें, यहाँ पर लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन फॉर बीएड टीचर्स। तो यहाँ पर आप जब इस ऑप्शन पर आप जब क्लिक कर देते हैं तो आप पहुँच जाएंगे, ये आपके सामने खुलेगा एक वेब पेज जिसमें यानी कि आपकी जो जानकारी है आपको भरनी होगी, एक फॉर्म खुलेगा बेसिकली। तो इस फॉर्म में आपको भरनी होगी आपकी जो जानकारी है और उस जानकारी को भरने के पश्चात सारी डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। ये ध्यान रखें कि जानकारी भरने में कोई गलती ना करें, क्योंकि गलती में सुधार संभव नहीं है। जैसे कि देखिए ये पेज है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा B Ed teachers teaching in primary class. ये बताया गया है कि एक से पाँच तक के शिक्षकों के लिए है जो कि बीएड कर रहे कर रहे कर चुके हैं और पढ़ा रहे हैं अभी कक्षाओं में। और ये याद रखें कि फॉर्म भरने के बाद उसमें कोई सुधार संभव नहीं है, तो डिटेल्स को अच्छे से चेक करने के बाद ही सबमिट करें और फिर पेमेंट करें, नहीं तो सुधार संभव नहीं है। पहले भी इस संबंध में डीएलएड में जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया काफ़ी लोग परेशान हुए हैं। तो आप यू डाइस कोड और जानकारी भरने के संबंध में इसमें ध्यान रखें, कोई भी गलती ना करें। अब ये यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, नीचे दिया गया है कि जिन लोगों के पास यू डाइस कोड है स्कूल का, वो आ, उनके को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, और जिनके पास यू डाइस कोड उनके स्कूल का नहीं है उनको कैसे करना है। तो यू डाइस कोड आप अपने स्कूल से पता कर सकते हैं, इंटरनेट पे भी जानकारी इसकी आसानी से उपलब्ध है, आप सर्च करेंगे तो यू डाइस कोड कैसे पता करें। तो आप अपने स्कूल का यू डाइस कोड जब तक जान लें, उसको जानने के बाद ही अगर है तो, अगर नहीं है तो दूसरा ऑप्शन है, जिनके पास नहीं है, जिनके स्कूल का नहीं है तो वो दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करके इसको कर सकते हैं। तो दो ऑप्शन यहाँ दिए गए हैं, जिनके पास यूडाइस कोड है और जिनके पास यूडाइस कोड नहीं है। तो पहले ऑप्शन में हम जानेंगे कि जिनके पास यूडाइस कोड नहीं है तो वो क्लिक करेंगे ऊपर के क्लिक here के बटन पर, एक ऑप्शन पर, जहां उनको खुलेगा पेज, नेक्स्ट पेज, जहां पर आपको जाननी होगी आपकी जानकारी, आपका ईमेल, आपका मोबाइल नंबर और सेलेक्ट करना होगा आपका ज़िला, आपका क्षेत्र जो भी है आपका, और उसके बाद सेलेक्ट करना होगा स्कूल। स्कूल में सेलेक्ट आप जब करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि लिस्ट आ जाती है आपके स्कूल्स की, तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं उसमें से। और बाकी जानकारी जैसे पासवर्ड आपको यहाँ अपना डालना होगा, पासवर्ड बनाना होगा, इसको याद रखें क्योंकि इसी के ज़रिए आप लॉगिन करेंगे ईमेल और पासवर्ड के ज़रिए। तो ये जानकारियाँ सारी जो इस पर दिखाई दे रही हैं, टाइप ऑफ स्कूल आप सेलेक्ट करें, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है या गवर्नमेंट एडेड है।
तो ये आप यहाँ से भर के इसको सबमिट कर दें और जब आप इसको सबमिट कर देते हैं तो आपको आगे की जो प्रोसेस होगी उसमें आपको सबमिट करने से पहले आपको एक एडिट का ऑप्शन मिलता है, तो उस एडिट के ऑप्शन को देखें। अगर आपको कुछ सुधार करना है, पेमेंट तभी करें जब आप ये कंफर्म हो कि आपने जो जानकारी भरी है वो बिल्कुल सही है, उसमें कोई गलती नहीं है, क्योंकि एक बार आपने पेमेंट कर दिया तो सुधार होने में बहुत दिक्कत आती है, बहुत परेशानी पेश आती है। तो जानकारी को अच्छे से चेक करें बार बार और उसके बाद ही पेमेंट करें। तो इसको पेमेंट करने का जब आप कर देते हैं तो आपका जो रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है, आपको ऑनलाइन इसमें पेमेंट करना होगा और इसकी जो फ़ीस रहेगी वो है फाइव थाउजेंड यानी पाँच हज़ार रुपये। तो ये आप पेमेंट करेंगे ऑनलाइन, जो भी आपको तरीका दिया गया है, कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, इंटरनेट इंटरनेट बैंकिंग या जो भी ऑप्शन आपको दिया जाता है, तो यह आपका जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो पूर्ण हो जाती है। ये मैंने आपको बताई जिनके पास यू डाइस कोड नहीं है, जिनको अपने यू डाइस कोड स्कूल का नहीं है, उनको लेकर। तो अब इसके बाद हम जानेंगे जो जिनके पास यू डाइस कोड है तो वो कैसे कर सकते हैं। तो आप पीछे की तरफ ही जैसे आपको ऑप्शन मिला था कि उस पेज पर कि जिनके पास यू डाइस कोड है, वो नीचे जो क्लिक here का ऑप्शन है उस पर क्लिक करें और उस क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करके आपके सामने खुलेगा एक पेज और इस पेज में आपको अपनी वही जानकारी जैसे email, मोबाइल नंबर, पासवर्ड आपको बनाना होगा, स्कूल सेलेक्ट करना होगा और ये कुछ जानकारी यहाँ पर भरकर आपको यू डाइस कोड डालना होगा। स्कूल का जो भी सही है सही डालें, यू डाइस कोड में कोई गलती ना करें, ये बार बार कह रहा हूँ मैं। इसको भर दें और उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दें और आगे की जो पेमेंट की प्रोसेस है वो कर दें। पेमेंट करने से पहले एक बार फॉर्म चेक कर लें, मैं फिर से बता रहा हूँ, गलती ना करें क्योंकि बहुत परेशानियाँ होती हैं। तो पेमेंट करने के बाद आपका ये रजिस्ट्रेशन जो है वो पूर्ण हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस ब्रिज कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। छः महीने का ये ब्रिज कोर्स है bed teachers के लिए जो कि पढ़ा रहे हैं प्राइमरी क्लासेस को, यानी एक से पाँच तक की क्लासेस को जो पढ़ा रहे हैं। तो ये मुख्य बिंदु थे इसके। प्रिंसिपल वेरिफिकेशन इसके बाद की प्रोसेस रहेगी। प्रिंसिपल वेरिफिकेशन में आपको अपने प्रिंसिपल के पास जाके वेरिफिकेशन कराना होगा, वो ही करेंगे इस चीज़ को, प्रिंसिपल वेरिफिकेशन की प्रोसेस को। तो उसके बाद आपका ये डी एल एड सॉरी इस ब्रिज कोर्स में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट एक तरह से हो जाएगा, आपको एनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा। तो ये प्रक्रिया थी रजिस्ट्रेशन की और मैंने वेरिफिकेशन का भी आपको एक आइडिया दिया जो कि उसके पास में ही ऑप्शन है इस पेज पर। तो इस तरह से आप ये प्रोसेस कर सकते हैं, तो ज़रूर कर लें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, ताकि औरों तक भी ये जानकारी आपकी पहुंच सके और उनको भी लाभ हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Keep learning and keep growing with AD Education.